Radhe Radhe friends, welcome back to my channel Aadi cultural world. देखिए आज हम लड्डू गोपाल जी के लिए ये बहुत ही खूबसूरत सी ड्रेस बनाएंगे। आप देख सकते हैं ये ड्रेस कितनी ज़्यादा सुंदर लग रही है। हमने कॉटन के फैब्रिक से ये ड्रेस बनाई है, जिसे कि हम गर्मियों में लड्डू गोपाल जी को डेली यूज़ में ये ड्रेस आसानी से पहना सकते हैं। देखिए इसकी घेर भी कितनी ज़्यादा सुंदर आई है ना। इस ड्रेस को बनाना बहुत आसान है। मैंने बहुत सिंपल तरीके से ये ड्रेस बनाना बताया है। इसके साथ ही साथ मैंने हर नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए मेज़रमेंट भी बताया है, जिससे कि आप ये ड्रेस बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। अगर आप ड्रेस से रिलेटेड या फिर वीडियो से रिलेटेड कोई नॉलेज चाहते हैं या फिर कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हैं तो मुझे मेरे इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हैं। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है Aadi cultural world two six eight. तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम ये बहुत ही सुंदर सी ड्रेस बनाना शुरू करते हैं। इसके पहले अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस करिए, जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। सबसे पहले हमने देखिए कॉटन के फैब्रिक में से दो पीसेस कट कर लिए हैं। एक हमने येलो कलर का फैब्रिक यूज़ किया है और दूसरा जो हमने फैब्रिक यूज़ किया है वो हमने ग्रीन कलर का यूज़ किया है। देखिए इसकी जो हमने यहाँ से यहाँ तक की टोटल लंबाई रखी है वो हमने 18 इंचेस यानी कि 18 इंच रखी है और इसकी जो हमने ये चौड़ाई रखी है वो हमने 10 इंचेस यानी कि 10 इंच रखी है। हमने जो दोनों पीसेस कट किए हैं हमने दोनों पीसेस का मेज़रमेंट सेम रखा है। इसकी भी लंबाई हमने 18 इंच रखी है और जो चौड़ाई है वो हमने 10 इंच रखी है। देखिए ये जो मेज़रमेंट है ये छः नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए है। तो अगर आप इसे बड़े नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए ये ड्रेस बना रहे हैं तो आपको दोनों पीसेस में लंबाई में एक एक इंच ऐड करते जाना है और चौड़ाई में आपको आधा आधा इंच ऐड करते जाना है। छः नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए हमने 18 इंच की लंबाई रखी है तो सात नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए हमें 19 इंच की लंबाई रखनी है। आठ नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए हमें 20 इंच की लंबाई रखनी है। इसी तरीके से जैसे जैसे लड्डू गोपाल जी का नंबर बढ़ता जाएगा हमें लंबाई में एक एक इंच ऐड करते जाना है और जो हमने ये चौड़ाई रखी है इसमें हमें आधा आधा इंच ऐड करते जाना है। और अगर आप इसे छोटे नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए ये ड्रेस बना रहे हैं तो जैसे जैसे लड्डू गोपाल जी का नंबर घटता जाएगा हमें लंबाई में से एक एक इंच घटाते जाना है और चौड़ाई में से हमें आधा आधा इंच घटाते जाना है। ऐसा हमें दोनों फैब्रिक में से करना है, यानी कि इस वाले फैब्रिक में भी हमें एक इंच ऐड करना है और इस वाले फैब्रिक में भी हमें एक इंच ऐड करना है। अब देखिए हमें इसको बीच से इस तरीके से फोल्ड कर लेना है और बराबर करते हुए इस पर प्रेस लगा लेना है। ऐसे ही हमें दोनों पीसेस को बीच में से फोल्ड कर लेना है और इस पर प्रेस लगा लेना है। हमने देखिए फोल्ड करके प्रेस भी लगा लिया। अब जो इसकी चौड़ाई है वो फाइव इंच हो गई है।
हमें इन दोनों पीसेस को एक के ऊपर एक रखते हुए यहाँ से सिलाई लगाकर जॉइंट कर लेना है। हमने देखिए इसको बीच में से सिलाई लगाकर जॉइंट कर लिया। अब यहाँ ऊपर की तरफ से देखिए ओपन वाली साइड है और यहाँ नीचे की तरफ से ये फोल्डेड वाली साइड है। अब हमने ये गोल्डन कलर की देखिए पतली वाली लेस ले ली है। अगर आपके पास इसमें की लेस नहीं हो तो आप कोई भी गोल्डन कलर की लेस यूज़ कर सकते हैं। इसको हमें यहाँ नीचे की तरफ से देखिए जो फोल्डेड वाली साइड है यहाँ से रखते हुए और थोड़ा सा ऊपर से बिल्कुल नीचे से हम नहीं लगाएंगे, इसको थोड़ी सी जगह छोड़ते हुए यहाँ से रखते हुए नीचे से लगा लेना है। लेस लगाने के बाद अब हमें इन दोनों कॉर्नर्स पे डबल फोल्ड करके सिलाई लगानी है। इसको देखिए एक बार हम ऐसे फोल्ड करेंगे और फिर एक बार और फोल्ड कर लेंगे। ऐसे डबल फोल्ड करते हुए हम दोनों कॉर्नर्स पे सिलाई लगाएंगे। कॉर्नर से फोल्ड करने के बाद अब हमें इसमें ऐसे पतले पतले से बिल्कुल पास पास में एक के ऊपर एक करते हुए इस तरीके से ऐसे प्लेट्स डालते हुए यहाँ ऊपर की तरफ से हमें इस पर सिलाई लगा लेनी है। हमने देखिए प्लेट्स डालते हुए यहाँ ऊपर की तरफ से सिलाई भी लगा ली है। देखिए यहाँ से यहाँ तक की जो हमने कमर की चौड़ाई रखी है वो हमने छः इंच रखी है। ये जो मेज़रमेंट है ये छः नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए है। तो अगर आप इससे बड़े नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए ये ड्रेस बना रहे हैं तो जैसे जैसे लड्डू गोपाल जी का नंबर बढ़ता जाएगा आपको कमर में आधा आधा इंच यानी कि हाफ इंच ऐड करते जाना है। छः नंबर के लिए हमने देखिए छः इंच का मेज़रमेंट रखा है कमर का। सात नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए आपको कमर का मेज़रमेंट साढ़े छः इंच रखना है। आठ नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए कमर का मेज़रमेंट सात इंच रखना है। और अगर आप इसे छोटे नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए ये ड्रेस बना रहे हैं तो जैसे जैसे लड्डू गोपाल जी का नंबर घटता जाएगा आपको कमर में से भी आधा आधा इंच घटाते जाना है। अब हमें देखिए इसको अच्छे से प्लेट्स को सेट करते हुए प्रेस लगा लेना है। अब हमने ग्रीन कलर के फैब्रिक में से एक पीस कट कर लिया है। इसकी लंबाई हमने 16 इंचेस यानी कि 16 इंच रखी है और इसकी जो हमने ये चौड़ाई रखी है वो हमने डेढ़ इंच यानी कि वन एंड हाफ इंचेस रखी है। हमें इसको कमर पर देखिए इधर से एक्स्ट्रा कपड़ा छोड़ देना है और यहाँ से जॉइंट करते हुए इस कॉर्नर तक जॉइंट कर लेना है। दोनों साइड से हम एक्स्ट्रा कपड़ा छोड़ देंगे। बीच में से इसको जॉइंट करने के बाद अब हम इसको पलट लेंगे और पीछे की तरफ से इसको हमें रखना है। देखिए ये जो पट्टी हमने लगाई है यहाँ से जो एक्स्ट्रा कपड़ा है इसको हमें नीचे की तरफ से फोल्ड कर लेना है। अब हमें पट्टी को ऊपर की तरफ से फोल्ड करना है। फिर हम इसको बीच में से फोल्ड करेंगे और ये जो हमने प्लेट्स डाली हैं इसके ऊपर रखते हुए इस तरीके से और इसको यहाँ से लेकर ऐसे ही फोल्ड करते हुए यहाँ तक जॉइंट कर लेना है। हमने ऊपर की तरफ से पट्टी भी जॉइंट कर ली। अब हम लड्डू गोपाल जी के लिए चोली बनाएंगे। चोली बनाने के लिए हमने देखिए चार पीसेस कट कर लिए हैं। दो पीस हमने येलो कलर के फैब्रिक में से कट किया है और दो पीस हमने ग्रीन कलर के फैब्रिक में से कट किया है। ये जो हमने चारों पीसेस कट किए हैं इनका मेजरमेंट हमने एक बराबर ही रखा है, यानी कि इन चारों पीसेस का जो माप है वो सेम है। इसकी जो हमने लंबाई रखी है वो हमने एट इंचेस यानी कि आठ इंच रखी है और इसकी जो हमने ये चौड़ाई रखी है वो हमने टू इंचेस यानी कि दो इंच रखी है।
ये जो मेज़रमेंट है ये छः नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए है। तो अगर आप इसे बड़े नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए ये ड्रेस बना रहे हैं तो आपको लंबाई में एक एक इंच ऐड करते जाना है। यानी कि छः नंबर के लिए हमने देखिए आठ इंच की लंबाई रखी है, तो सात नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए आपको नौ इंच की लंबाई रखनी है। आठ नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए आपको दस इंच की लंबाई रखनी है। इसी तरीके से जैसे जैसे लड्डू गोपाल जी का नंबर बढ़ता जाएगा आपको लंबाई में एक एक इंच ऐड करते जाना है। और इसकी जो हमने ये चौड़ाई रखी है इसमें आपको पॉइंट टू फाइव इंचेस बढ़ाते जाना है, क्योंकि हमने ये देखिए दो पीसेस यूज़ किए हैं चोली बनाने के लिए एक तरफ के लिए। तो जब हम दोनों में पॉइंट टू फाइव इंचेस बढ़ाएंगे तो उसको ऐड करेंगे तो आधा इंच बढ़ जाएगा। देखिए ये आधा इंच होता है यानी कि हाफ इंच, और ये जो होता है ये पॉइंट टू फाइव इंच होता है। तो इसी तरीके से जैसे जैसे लड्डू गोपाल जी का नंबर बढ़ता जाएगा हमें चौड़ाई में पॉइंट टू फाइव इंचेस बढ़ाते जाना है सारे पीसेस में। और अगर आप इसे छोटे नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए ये ड्रेस बना रहे हैं तो जैसे जैसे लड्डू गोपाल जी का नंबर घटता जाएगा हमें लंबाई में से एक एक इंच घटाते जाना है और जो हमने चौड़ाई रखी है उसमें से हमें पॉइंट टू फाइव इंचेस घटाते जाना है। अब हमें देखिए सारे पीसेस को बराबर करते हुए बीच में से इस तरीके से फोल्ड कर लेना है और इसको प्रेस लगा लेना है। हमने फोल्ड करके इसको प्रेस भी लगा लिया। अब देखिए इधर की तरफ से जो है ये ओपन वाली साइड है, दोनों ही पीसेस की देखिए इधर की तरफ से ओपन वाली साइड है और इधर की तरफ से फोल्डेड वाली साइड है। तो जो ओपन वाली साइड है इसको हमें इस तरीके से पलट कर रखना है। अब देखिए इधर से दोनों पीसेस की ओपन वाली साइड हो गई और इधर की तरफ से दोनों पीसेस की फोल्डेड वाली साइड हो गई। तो जो ओपन वाली साइड है इधर की तरफ से हमें यहाँ से यहाँ तक इसको सिलाई लगाकर जॉइंट कर लेना है। ऐसे ही हमें दोनों पीसेस को एक के ऊपर एक रखना है और जो ये देखिए ओपन वाली साइड है दोनों पीसेस की इधर की तरफ से हमें सिलाई लगाकर इसको जॉइंट कर लेना है। हमने देखिए यहाँ दोनों पीसेस को सिलाई लगाकर इसमें से जॉइंट कर लिया है। अब हमें इसको इस तरीके से ओपन कर लेना है। देखिए ओपन करने के बाद इसका शेप कुछ इस तरीके से आएगा। अब हमें फिर से ये पतली वाली गोल्डन कलर की लेस ले लेनी है जो कि हमने ड्रेस में भी यूज़ की थी। ये देखिए ये जो हमने सिलाई लगाई है ना, यहाँ बिल्कुल बीचों बीच से हमें लेस को इस तरीके से रखना है और यहाँ से यहाँ तक इसको जॉइंट कर लेना है। ऐसे ही हम इसको दोनों पीसेस में लगा लेंगे। अब हमें देखिए नीचे की तरफ से इसको एक के ऊपर एक करते हुए रखना है इस तरीके से और यहाँ से सिलाई लगाकर जॉइंट कर लेना है। इसके साथ ही साथ हमें यहाँ से डेढ़ इंच ऊपर तक बीच में से भी सिलाई लगाकर इसको जॉइंट कर लेना है। हमने देखिए इसको यहाँ नीचे से जॉइंट कर लिया। इसके साथ ही साथ हमने यहाँ बीच में से भी डेढ़ इंच ऊपर तक इसको सिलाई लगाकर जॉइंट कर लिया। अब हमने ड्रेस ले लेनी है और इसको यहाँ बीचों बीच में रखते हुए बराबर करके और सिलाई लगाकर यहाँ से जॉइंट कर लेनी है। बीच में से इसको जॉइंट करने के बाद अब देखिए यहाँ ऊपर की तरफ से हमें इसको ऐसे डबल फोल्ड करते हुए सिलाई लगा लेनी है दोनों पीसेस में।
अब हमने देखिए ये गोल्डन कलर की पाइप वाली लेस ले ली है। देखिए ये लटकन वाली लेस है, इसको हमें कमर पर यहाँ से रखते हुए यहाँ से यहाँ तक लगा लेना है। देखिए ये लगाना बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपके पास इसमें की लेस हो तो आप लगा लें, वरना आप बिना ये लेस लगाए भी ये ड्रेस आसानी से बना सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारे लड्डू गोपाल जी के लिए बहुत ही सुंदर सी ड्रेस बनकर बिल्कुल तैयार है और इसको बनाना भी बहुत आसान है। तो अगर आपको मेरी बनाई हुई ये ड्रेस अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस करें जिससे मेरे आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। Thank you.